हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और welcome है आपका मेरे चैनल वर्किंग वुमेन्स किचन में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं चमनगंज की chatpati biryani की रेसिपी। तो ये जो biryani बनेगी इसमें मसाला बहुत कम रहता है, लेकिन ये खाने में तीखी होती है, जिसकी वजह से इसका एक अलग ही टेस्ट होता है और इसको बनाना भी बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान। तो चलें शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया एक प्रेशर कुकर, जिसमें हम लोग गोश्त को रेडी करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने 1/2 ltr Oil को डाल दिया है और उसको अच्छे से गर्म कर लेना है। फिर कुछ खड़े मसाले डालने हैं, जैसे यहाँ पे मैंने 1 चम्मच लिया है ज़ीरा, 1 बड़ी इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 3 छोटी इलायची और 6 से 7 लौंग लेके इसको मैंने ऑयल में डाल दिया है। ऑयल में जब ये जो ज़ीरा डाला है अच्छे से क्रैक करने लगे तो फिर इसमें डाल देनी है प्याज। तो प्याज मैंने यहाँ पर 250 ग्राम प्याज का यूज़ किया है और इसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया था। चॉप करने के बाद एक ही साइज़ का मैंने चॉप किया था इसको। इसमें आपको बहुत पतला या मोटा नहीं कट करना है, बराबर से आप इसको चॉप करके फिर इसको गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। तो इसको बीच बीच में आप चलाते रहें, इसको स्टर करना बहुत ज़रूरी है ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन हो और इसको एक डार्क गोल्डन कलर तक के इसको फ्राई करना रहेगा। तो अभी देखिए ये लाइट गोल्डन हो गई है प्याज। अब इसको हमें थोड़ा सा और डार्क कर लेना है। तो ये देखिए जो प्याज का कलर है वो काफ़ी डार्क हो चुका है। अब इससे ज़्यादा अगर डार्क करेंगे तो ये जल जाएगी। तो बस अब हम लोग यहाँ पे डाल देंगे मीट। तो यहाँ पे मैंने 1 kg meet को अच्छे से वॉश करके रखा है। इसको हमें अब प्याज और ऑयल में फ्राई करना रहेगा। तो 2 से 3 मिनट हम लोग प्याज के साथ इसको पहले फ्राई कर लेंगे, जिससे इसका जो स्मेल है वो भी इसकी चेंज हो जाएगी और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और ये थोड़ा सा वाइट सा हो जाएगा। तो 3 मिनट हो गए हैं गोश्त को फ्राई होते हुए। अब मैं इसमें डाल दूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं 3 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। उसके बाद इसमें डाल देंगे नमक। तो 2 टीस्पून के करीब मैंने यहाँ पे नमक डाला है। 1 टीस्पून पीली मिर्च डाल दिया है। और इसको चटपटा करने के लिए यहाँ पे ये मैंने हरी मिर्च की चटनी पीस के रखी थी, वो मैंने 2 चम्मच डाल दी है। आप और भी तीखा खाना पसंद करें तो इसकी क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। तो हरी मिर्च की चटनी में आपको सिर्फ हरी मिर्च को पीसना है, पिसी हुई हरी मिर्च को इसमें ऐड करना है, जिससे ये जो मीट है मीट के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और मसाले में एक बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। और इससे आप जब biryani खाएंगे तो वो जो तीखापन आपको फील होता है वो इसी की वजह से ही फील होगा।
अब इसमें हल्का सा पानी डाल देंगे ताकि ये सभी मसाले अच्छे से भुन जाएं और हमें गोश्त को टेंडर होने तक के पका लेना रहेगा। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि गोश्त खुद अपना पानी रिलीज़ करेगा, इस वजह से इसमें बस आप आधा कप के करीब ही पानी डालें और उसके बाद इसको लिड लगा के कम से कम 3 से 4 विसल आने तक के पका लेना है। तो एक तरफ हम लोग गोश्त को टेंडर कर लेते हैं और दूसरी तरफ biryani का खुशबू मसाला जो है उसे हम लोग तैयार कर लेते हैं पीस के। तो इसमें विसल आ चुकी है। अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और खुशबू मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने देखिए 6 से 7 छोटी इलायची ली है, थोड़े से जावित्री ली है, आधा जायफल का टुकड़ा ले लिया है, 10 से 12 काली मिर्च ली है और 8 से 10 लौंग ली है। अब इनको पीस लेते हैं। अब हम लोग लिड को ओपन करके चेक करते हैं। एक बार इसको चला देते हैं और चलाने के बाद फिर हम लोग चेक करेंगे कि गोश्त टेंडर हो गया है या नहीं। अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी है तो उसको हम लोग ड्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को ऑन कर दीजिए और इसके बाद फिर आप इसको चेक कर लीजिए। तो जो पीस है वो 90% तक के कुक हो जाना चाहिए। तो ये देखिए पीस अच्छे से टेंडर हो गया है, 90% तक के कुक हो गया है। अब जो बचा हुआ पानी है उसके साथ जब इसको जलाएंगे तो ये जो पीसेस में बची हुई कसर है वो भी पूरी हो जाएगी। साथ ही में मैंने 1 कटोरी दही और 3 से 4 तेज़ पत्ते डाल दिए हैं। अब ये जो पानी है, पानी और दही साथ में आपस में मिल के और ये मसाला भुन जाएगा और भुन के ये मसाला जब तैयार होगा तो इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो बस फटाफट से हाई फ्लेम पे इसको भून लेना है और भूनने के बाद फिर इसका जब ऑयल ऊपर सेपरेट होने लगेगा तब हम लोग इसमें मिला देंगे खुशबू मसाला। तो ये देखिए ऑयल ऊपर सेपरेट होने लगा है, मसाला काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। और अब मैं इसमें जो खुशबू मसाला पीस के रखी हूँ उसको ऐड कर दे रही हूँ। तो ये देखिए ये मसाला मैंने तैयार किया है, ये पूरा मसाला हम लोग इसमें ऐड कर देंगे, इससे एक बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। और इसी कटोरी में हम लोग डालेंगे थोड़ा सा केवड़ा वाटर और उसको भी ऐड कर देंगे। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इससे biryani की एक अच्छी सी फ्रेगरेंस आती है, तो आप इसको ज़रूर ऐड करें। मैंने एक बड़े चम्मच के करीब इसमें केवड़ा वाटर ऐड किया है। अब इसको भी हम लोगों ने मिला दिया है, मसाले में सारी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी हैं। अब इसकी जो लिड है बंद कर देंगे और दूसरी तरफ हम लोग ये पानी को रेडी कर लेंगे चावलों को बॉईल करने के लिए। इसमें डालेंगे 1 चम्मच ज़ीरा, बड़ी इलायची, 6 से 7 काली मिर्च, 2-3 लौंग और दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। साथ में आप 4 से 5 तेज़पत्ते डाल दीजिए और इसमें कम से कम आप 4 से 5 चम्मच नमक डाल दें। साथ ही में नींबू काट के डाल दें जिससे चावल टूटेगा नहीं। ये मैंने 1.5 किलो बासमती राइस लिया है, जिसे हम लोग सेला चावल यहाँ पे बोलते हैं, गोल्डन बासमती है। इसको मैंने 2 घंटे पहले पानी में सोख करके रख दिया था।
इधर देखिए पानी में बॉयल आ चुका है। अब जब पानी में बॉयल आ गया है तो इसमें मैं चावल ट्रांसफ़र कर दूंगी। जो चावल पानी में जो भीग रहे थे वो पानी मैंने स्ट्रेन कर दिया है और सिर्फ चावल को छोड़ा है। अब वही चावल मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ ये बॉयल किए हुए पानी में। अब इसको हमें पकाना रहेगा, तो चावलों को हमें 90% तक के कुक कर लेना है। इसको एक बार चला दीजिए और चलाने के बाद फिर इसको ढक के हम लोग पका लेंगे। 10 मिनट के लिए मैं ढक देती हूँ ताकि अच्छे से इसमें बॉयल आ जाए और उसके बाद फिर हम लोग चेक करेंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं और इसके बाद अब मैं इसको एक बार चला के फिर चेक करती हूँ कि चावल कितना टेंडर हुआ है। तो चावल अभी पूरा टेंडर नहीं हुआ है, 70% तक के कुक हुआ है। तो 5 से 7 मिनट के लिए मैं और पका लूँगी। और साथ ही में मैंने यहाँ पे खूब सारी हरी मिर्च कट करके डाल दी हैं। अब इसको ढक के पका लें। 7 मिनट हो गए हैं। अब मैं एक बार देख लेती हूँ फिर से कि चावल की क्या पोजीशन है। तो अभी चावल अपने साइज़ में भी डबल हो गया है और 90% तक के अच्छे से कुक हो गया है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और जितना भी ये चावल में पानी आपको दिख रहा है ये पूरा पानी स्ट्रेन कर लेना है, चावल को अलग कर लेना है। अब आपको गैस पे एक हैवी बॉटम का कोई तवा लेना है, उसको रख देना है ताकि हम लोग इसमें दम लगा सके चावल में। और ये देखिए चावलों का पानी मैंने पूरा स्ट्रेन कर लिया है। अब इस चावल में जो हम लोगों ने गोश्त तैयार करके रखा है उसको ऐड करेंगे। तो मैं इसमें परत नहीं लगा रही हूँ क्योंकि टाइम लग रहा था, मुझे जल्दी थी। तो मैंने क्या किया, जल्दी से पहले ये जो गोश्त के ऊपर का जितना भी ऑयल था उसको सेपरेट कर लिया है। अब आधा गोश्त मैं एक किनारे डालूँगी और फिर इसके बाद इसको हम लोग चला के थोड़े चावलों में ऐड कर देंगे, मिला देंगे इस तरह से। फिर एक तरफ जैसे मैंने डाला है इसी तरह से दूसरी तरफ के चावल इसको ऊपर में करके और दूसरी तरफ भी जो बचा हुआ गोश्त तैयार किया हुआ है वो डाल देंगे। और फिर इसको भी इसी तरह से जैसे एक तरफ मिलाया है दूसरी तरफ मिला देंगे और मिलाने के बाद इनको चावलों से ढक देंगे। पूरा भी अच्छे से आप नहीं मिलाएं, बस हल्के हल्के हाथों से मिलाएं। और फिर इसके बाद अब ये चावल की लेयर को बराबर कर दीजिए और बराबर करने के बाद ऊपर से इसमें जो हम लोगों ने ऑयल, इसका गोश्त का ऊपर का ऑयल जो आया था वो अलग करके रखा है उसको डाल देंगे। तो ये देखिए ये मैंने अलग किया हुआ था, ये पूरा डाल देंगे। और फिर ऊपर से अब इसमें डाल देंगे फूड कलर, जिससे एक अच्छा सा कलर आ जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा पानी में फूड कलर डाल के रखा हुआ है ऑरेंज कलर का, उसको ऐड कर दिया है। अब इसको बंद करके 45 मिनट्स के लिए हमें लो फ्लेम पे पका लेना है और ऊपर से कोई हैवी चीज़ रख देनी है ताकि स्टीम इसकी बाहर ना निकले।
अब दूसरी तरफ मैं यहाँ पे इसके लिए स्पेशल रायता तैयार कर ले रही हूँ। तो ये लहसुन मिर्च की चटनी मैंने पीस के रखी है, वो ऐड इसमें कर दी है। ज़ीरा पाउडर डाल दिया है, काला नमक डाल दिया है दही में, और इन सारी चीज़ों को दही में मिला के और ये रायता इस तरह से तैयार कर लेना है। आप ऊपर से इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिए ताकि ये थोड़ा पतला हो जाए। तो बिल्कुल मार्केट में मिलने वाला चटनी वाला रायता तैयार हो गया है और ये बहुत ही खुशबूदार होता है। अगर आप चाहें तो इसमें धनिया भी ऐड कर सकते हैं, वरना तो यूँ भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। अब इसको भी हम लोग एक साइड करते हैं और biryani को चेक करते हैं क्योंकि 45 मिनट्स हो चुके हैं। तो ये देखिए biryani पूरी तरह से तैयार हो गई है। अब इसको हम लोगों को एक बार ऊपर से नीचे तक के थोड़ा सा चला लेना है ताकि सभी मसाले और चावल आपस में अच्छे से मिल जाएं। बहुत ही अच्छे से दम लग के ये biryani तैयार हुई है। आप देख सकते हैं सभी चावल बिल्कुल अलग अलग हैं, बिल्कुल खिली खिली biryani बनी है और ये देखने में जितनी खूबसूरत है खाने में भी उतनी ही टेस्टी बनती है। तो बस अब आप इसको सर्व कर सकते हैं रायते और प्याज के साथ। तो अगर आपको मेरी ये चमनगंज की चटपटी biryani की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.